नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर से एक अमेजिंग क्लास में जो कि होने वाली है MATHS PEDAGOGY की गणित शिक्षण। CTET में गणित के सेक्शन में ये 15 क्वेश्चन आप लोगों के सामने आएंगे, तो इनको आप कैसे टैकल करेंगे इसी सोच में आप पड़े हुए हैं। लेकिन आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हर सब्जेक्ट की पेडागोजी हमने स्टार्ट कर दी है। तो एक और नई वीडियो MATHS PEDAGOGY की आपके सामने लेके आया हूं। आपको करना क्या है, इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है और आपको देखना है कि इन 10 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए। कुछ क्वेश्चन ईजी भी होंगे, कुछ टफ भी होंगे, लेकिन सबके सब इंपॉर्टेंट होंगे। जैसे ही आप आए इस वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, क्योंकि जितना ज्यादा आप वीडियोस को लाइक करेंगे उतना ज्यादा ही मुझे कॉन्फिडेंस मिलेगा कि मुझे और ज्यादा वीडियोस आप लोगों के लिए बनानी चाहिए। तो चलिए दोस्तों पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है गणित में एक अच्छा उत्तर कैसा होना चाहिए, यानी कि what is the quality of a good answer in mathematics. पहला है शिक्षक से संबंधित, यानी कि टीचर से रिलेटेड होना चाहिए। दूसरा है परीक्षण योग्य, यानी कि आप उसे उसके ऊपर परीक्षण कर सकते हैं कि यह ठीक है या नहीं है, या यह कैसे हुआ। तीसरा है छोटा और लास्ट है मोह लेने वाला। तो देखिए अगर गणित की प्रकृति की बात करें तो गणित में एक अच्छा उत्तर, एक अच्छा आंसर होता है परीक्षण योग्य, यानी कि किसी भी उत्तर की आप जांच कर सके, उसके ऊपर परीक्षण कर सके, वही एक अच्छा उत्तर होगा। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण उपाय या सामग्री का प्रयोग शिक्षण को डैश बनाने के लिए किया जाता है, यानी कि why do you use teaching learning materials in teaching learning process, यानी कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में आप शिक्षण सामग्री का प्रयोग क्यों करते हैं? शिक्षण को दिलचस्प बनाने के लिए, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, बिल्कुल प्रभावी बनाने के लिए, यानी कि इफेक्टिव बनाने के लिए, बच्चों को और ज्यादा मोटिवेटेड करने के लिए, प्रेरित करने के लिए, तो बिल्कुल होगा। तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, ये सभी। देखिए मैथमेटिक्स के अंदर आप जब भी शिक्षण सामग्री का प्रयोग करते हैं, किसी भी ऑडियो विजुअल एरिया किसी भी चीज का प्रयोग करते हैं, तो उससे आपका शिक्षण प्रभावी भी होता है, दिलचस्प भी होता है और बच्चे इससे प्रेरित भी होते हैं। किसी कार्य के लिए मूल्यांकन आवश्यक घटक है। देखिए ये चार आप लोगों के लिए कार्य दे रखे हैं। पहला है मौखिक कार्य, ओरल वर्क, दूसरा है लिखित कार्य, रिटन वर्क, तीसरा है समूह कार्य यानी कि आपका ग्रुप वर्क, और लास्ट है गृह कार्य, होमवर्क। इन चारों में से किसके लिए मूल्यांकन यानी कि इवैल्यूएशन सबसे जरूरी होता है? अब देखिए सबसे जरूरी है इसमें समूह कार्य, क्योंकि जब समूह कार्य होगा, समूह कार्य में एक से ज्यादा चीजें देखी जाती हैं। ग्रुप के साथ मिलजुल कर कैसा बच्चा काम कर रहा है, उसकी मतलब एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन कैसा है, उनकी मदद करने की भावना कैसी है, सहिष्णु बच्चा है या नहीं है, तो बहुत सारी क्वालिटीज आप समूह कार्य में देख पाएंगे। तो इन चारों में से जो ग्रुप वर्क होगा उसमें इवैल्यूएशन सबसे इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणित में प्रबंधित अध्ययन का महत्व है। देखिए प्रबंधित अध्ययन का मतलब क्या होता है? प्रबंधित अध्ययन का मतलब होता है दोस्तों एक प्लान्ड वे में किसी भी चीज को टीच करना।
तो जब भी आप गणित में प्लान्ड टीचिंग करते हैं तो इसका महत्वपूर्ण क्या होता है, इसका महत्व क्या होता है, इंपॉर्टेंस क्या होती है। पहला ऑप्शन यह तकनीक स्वयं अध्याय की आदत का विकसित करती है। देखिए प्रति प्रबंधित अध्ययन में हर एक चीज का प्लान बनाया जाता है कि कैसे मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, कैसे आप लोग खुद पढ़ेंगे, तो पूरा प्लान होता है इसमें। तो बिल्कुल खुद पढ़ने की आदत भी विकसित होती है। एक्टिविटी के ऊपर बेस्ड है, बिल्कुल है। शिक्षक के गाइड के रूप में काम करता है, अपने बच्चे को बताता है सिर्फ कि ऐसे करना है, ऐसे करना है, लेकिन करते सिर्फ बच्चे ही हैं। तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। देखिए दोस्तों, जैसे आप वीडियो को देखते जाएं लाइक जरूर करें, क्योंकि हर एक व्यक्ति देखता है और लाइक भी करता है तो बहुत अच्छा लगता है। ब्लूप्रिंट डैश के लिए तैयार किया जाता है। अब ब्लूप्रिंट किसके लिए तैयार करते हैं? शिक्षण के लिए, शिक्षण योजना के लिए, यानी पहला ऑप्शन है टीचिंग के लिए, दूसरा है टीचिंग प्लान के लिए, तीसरा प्रश्न पत्र तैयार करने के लिए, यानी कि जब आपको क्वेश्चन पेपर सेट करना है, और लास्ट है शिक्षण सामग्री को तैयार करने के लिए, टीचिंग लर्निंग मटेरियल बनाने के लिए। देखिए ब्लूप्रिंट और लेसन प्लान ये दोनों अलग-अलग चीज होती हैं। जो लेसन प्लान होता है वो लेसन प्लानिंग यानी कि शिक्षण योजना के लिए होता है कि कैसे आप क्लासरूम में अंदर जाएंगे और लेसन को पढ़ाएंगे। लेकिन ब्लूप्रिंट होता है जब आप कोई क्वेश्चन पेपर सेट करते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप एक टीचर, आपको 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर सेट करना है, तो कौन से, कितने क्वेश्चन होंगे, उनका डिफिकल्टी लेवल क्या होगा, ये सारी चीजें आप ब्लूप्रिंट में तैयार करते हैं। So blueprint is related to question paper, not teaching plan, आपको ये याद रखना है। तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोपोलॉजिकल संरचना से क्या तात्पर्य है? देखिए टोपोलॉजिकल जो आपकी फॉर्मेशन होती है वो होती है आपकी एरिया से रिलेटेड। ये मैथमेटिकल टर्म है, कई लोगों को ये काफी टफ लगेगा, लेकिन उनको बता देना चाहता हूं कि जैसे आप लोगों की पेडागोजी होती है, जैसे आप लोगों की मेंसुरेशन होती है, वैसी टोपोलॉजिकल संरचना से क्या मतलब होता है। अगर कोई बाउंड्री या किसी का एरिया अगर आप लोगों को पता करना हो तो सीमा और पड़ोस की तरह विभिन्न अवधारणाएं आपके किसके अंदर आएंगी, टोपोलॉजिकल संरचना के अंदर आएंगी। बाकी टोपोलॉजिकल संरचनाएं क्या होती हैं आप सभी स्टूडेंट से जानना चाहता हूं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मेरी निगाह रहेगी आप पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक गणितीय समस्या का समाधान करने के लिए क्यों मान्यताएं महत्वपूर्ण है? यानी कि आपके सामने एक मैथमेटिकल प्रॉब्लम आ गई है, ओके, अब उस प्रॉब्लम को निकालने के लिए कुछ मान्यताएं भी आपके पास हैं, यानी कि जिस तरीके से व्यक्ति इसको निकालते हैं वो तरीका आपके पास है। तो कोई प्रॉब्लम आपके सामने मैथ्स की आ गई और तरीका भी आपको पता लग गया, मान्यताएं भी आपको पता लगी, तो वो क्यों महत्वपूर्ण है? मान लो कि आपको एक ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन नहीं आता, ट्रिग्नोमेट्री के उस क्वेश्चन में जो फॉर्मूला लगेगा वो एक मान्यताएं है। तो जो मान्यताएं हैं गणित में समस्या समाधान के लिए वो क्यों इंपॉर्टेंट है? पहला है, यह समस्या विवरण की सटीक गणना को प्रदर्शित करता है, यह गणितीय कार्य के विवरण को प्रदर्शित करता है, यह गणितीय उदाहरण के परस्पर क्रिया को प्रदर्शित करता है, यह गणितीय विचारों का औचित्य को प्रदर्शित करता है। औचित्य का मतलब हुआ कि जो इसकी किसी चीज का होना ना होना कितना वैलिड है, वैलिडिटी का मतलब है। तो आंसर होगा सेकंड वाला, यह गणितीय कार्य के विवरण को प्रदर्शित करता है, यानी कि गणित की समस्या जो आ गई वो कैसे सोल्व होगी ये प्रदर्शित करता है आपका। तो आंसर होगा जो आपकी मान्यताएं होती हैं वो इसलिए महत्वपूर्ण है गणितीय समस्या को सोल्व करने के लिए, क्योंकि जो मान्यताएं होती हैं वो गणितीय कार्य के विवरण को प्रदर्शित करती है, यानी कि गणित में जो समस्या है उसका समाधान कैसे होगा उसका पूरा लेखा जोखा, उसका पूरा विवरण देती है आपकी मान्यताएं। तो option number second. Next question, हर वर्ग एक आयत है लेकिन हर आयत एक वर्ग नहीं है, बताइए। आप, आपके सामने यह कहा गया कि every, every square is rectangle but not every rectangle is square, यानी कि जब आप देखते हैं वर्ग की क्या क्वालिटीज होती हैं, चारों भुजाएं बराबर, आयत की आमने सामने वाली भुजाएं बराबर। तो देखिए आयत की आमने सामने वाली भुजाएं बराबर हैं तो वर्ग की भी आमने सामने वाली भुजाएं बराबर है, तो हर एक आयत वर्ग होगा, सॉरी हर एक वर्ग आयत होगा, लेकिन हर एक आयत वर्ग नहीं हो सकता। यह तार्किक है, कठिन है, मौलिक है या आलंकारिक है, बताइए आंसर क्या होगा। तो देखिए जब आपसे ये कहते हैं कि हर वर्ग आयत है लेकिन हर आयत एक वर्ग नहीं होता है, तो दोस्तों यह एक तार्किक वाक्य है, क्योंकि इसके पीछे आपका तर्क, रीजनिंग लगी हुई है। क्यों नहीं लगी हुई, क्यों क्या लगी हुई है आपको बता दिया मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन, छठी कक्षा में छाया का गठन और बारहवीं कक्षा में अवकलन गणित का शिक्षण संज्ञानात्मक वैधता को संतुष्ट करता है, इसका क्या अर्थ है? यानी कि छठी क्लास में आप शेडो पढ़ा रहे हो और बारहवीं क्लास में आप अवलोकन गणित पढ़ा रहे हो, तो ये आपके कॉग्निटिव डेवलपमेंट को कैसे मतलब सेटिस्फाई करता है। तो देखिए जब भी आप छाया के बारे में पढ़ाते हो और जब भी आप पढ़ाते हो बारहवीं क्लास में अवलोकन गणित को, तो पहला ऑप्शन है ये एक अच्छा विज्ञान पाठ्यक्रम की एक महत्वपूर्ण कसौटी है, यह विज्ञान को सीखने में बच्चों की मदद करता है। दूसरा, तार्किक सोच और अमूर्त तर्क की क्षमता विकसित करता है। तीसरा है, इसका मतलब यह है कि विज्ञान शिक्षण को विज्ञान की एक स्थिर छवि को व्यक्त नहीं करना चाहिए और उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए सी डी नहीं होगा, आप कंफ्यूज होंगे पहले और दूसरे के उसमें। तो देखिए तार्किक सोच यानी कि छाया का गठन और अवलोकन गणित, तो इस अव, अवकलन गणित, सॉरी अवकलन गणित, इसमें क्या होता है, ये ये आपकी ट्वेल्थ क्लास में आप देखेंगे तो ये आपकी तार्किक सोच होगी और अमूर्त तर्क। अमूर्त तर्क का मतलब होता है कोई चीज आपके सामने नहीं है फिर भी आप उसके सामने उसके उसके बारे में विचार बना पा रहे हो। और खास करके गणित में यही होता है, चीजें आपके सामने नहीं होती है लेकिन आपको कैलकुलेशन करनी पड़ती है। तो तार्किक सोच और अमूर्त तर्क की क्षमता को यह विकसित करता है। लिखित कार्य के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, लिखित कार्य के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? रिटर्न वर्क, मैथमेटिक्स में जो रिटर्न वर्क होता है, जो लिखित कार्य आपसे करवाया जाता है, उसके बारे में कौन सा ऑप्शन बेस्ट है आपको बताना है। पहला, इस तकनीक के माध्यम से याद की गई चीज अधिक समय तक याद रहती है। बिल्कुल याद रहती है, जब आप किसी चीज को लिख लेते हैं और फिर तो याद तो रहनी है ज्यादा टाइम तक। विद्यार्थियों की व्याख्या करने और लेखन कौशल की उचित ढंग से जांच हो सकती है। बिल्कुल ठीक है, अगर आप लिखित कार्य मंगा लेते हैं या लिखित कार्य करने के लिए देते हैं तो बच्चे के लिखने का स्किल कैसा है, लेखन कौशल कैसा है, इसकी जानकारी भी आप जो है निकाल सकते हैं। बिल्कुल सेकंड वाला तो गलतियों में सही ढंग से सुधार किया जा सकता है, यानी कि you can rectify the mistakes. बिल्कुल, अगर कोई गलती हो रही है बच्चे से तो लिखित कार्य को आपने देखा तो आप उस गलती को ठीक भी करा सकते हैं। तो यहां पर आंसर क्या होगा? यहां पर आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी। तो देखिए दोस्तों, ये आप लोगों के लिए मैंने 10 क्वेश्चन कराए। इस तरीके से अमेजिंग क्लासेस चलती रहेंगी। आपको करना क्या है, नीचे ब्लू कलर का लाइक बटन है, उसे क्या करना है आपको, ब्लैक कलर का है, ब्लू कलर में चेंज करना है, लाइक करना है वीडियो को, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को आग की तरह फैलाना है। हर उस दोस्त के मोबाइल पर इस वीडियो को भेज दीजिए जो CTET की तैयारी कर रहा है। और दोस्तों, हर सब्जेक्ट की पेडागोजी आप लोगों के लिए हमने यहां पर स्टार्ट कर दी है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और प्यारा सा कमेंट नीचे जरूर डालें और पढ़ते जरूर रहना है। Thank you so much everyone.